नमस्कार, तनु बैच किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं सीजनल मिक्स वेज, जो मौसमी सब्जियाँ होती हैं उनको मिक्स करके एक सब्जी बनाएंगे। ड्राई वेजिटेबल है ये, जो पूरी पराठे के साथ बहुत स्वादिष्ट लगती है और कहीं सफ़र में जाने के लिए बहुत ही अच्छी सब्जी है, जिसमें हम आलू का इस्तेमाल नहीं करते हैं। सभी ग्रीन वेज हैं। इसमें हमने लिया है कुछ फूल गोभी कटा हुआ एक बोल, एक बोल मटर है छिला हुआ साफ़ करके, एक बोल कटा हुआ गाजर है, एक बोल शिमला मिर्च है, एक प्याज है बारीक कटा हुआ, कुछ लहसुन अदरक हरी मिर्ची का पेस्ट है एक चम्मच। अब फ्लेम ऑन करके एक पैन रखेंगे गैस पर। गर्म होने पर इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। जब ये तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच राई डालेंगे। जब ये अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तब इसमें दो पिंच हींग डाल देंगे। अब इसमें एक चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का हमने पेस्ट बनाकर रखा है, उसको डाल देंगे। अच्छे से स्टर करेंगे। जब लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची का पेस्ट भी ब्राउन हो जाएगा, भुन जाएगा अच्छे से, तब इसमें हम सबसे पहले प्याज डालेंगे, शिमला मिर्च डालेंगे। अब इसको स्टर करेंगे, अच्छे से भूनेंगे इनको। तीन या चार सेकंड चलाने के बाद अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। ये हमने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक एक चम्मच। इन मसालों को भी इसमें मिक्स करके भूनना है दो सेकंड। अब इसमें गोभी मिक्स करेंगे कटा हुआ, गाजर है उसको भी मिक्स कर देंगे, मटर एक बोल है जो हमारे पास उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करके चलाते हुए सभी मसाले को इन सब्जियों में मिक्स कर देंगे, ऊपर नीचे करके स्टर करेंगे। फ्लेम स्लो करके इसको एक ढक्कन से ढककर स्लो फ्लेम पर धीरे धीरे पकने देंगे। इसमें कोई पानी या किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, अपनी ही स्टीम में स्लो फ्लेम पर पकेगा। कवर कर दिया है।
चार से पाँच मिनट बाद इसको खोलकर चेक करेंगे। बीच में एक बार और चला देंगे। अच्छे से चलाते हुए चेक करेंगे, सब्जियाँ सभी पक गई हैं, दब रही हैं अच्छे से। चेक करेंगे चम्मच से। अब ये हरा धनिया कटा हुआ डालकर इसको इसको भी मिक्स करेंगे। कुछ हरा धनिया गार्निशिंग के लिए ऊपर से डालने के लिए बचा कर रखा है। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है। अब इसको सर्विंग बोल में निकाल कर गार्निश करेंगे हरे धनिया से। अब ये हमारी सीजनल मिक्स वेज तैयार है कहीं भी सफ़र में ले जाने के लिए, पूरी पराठे से खाने के लिए एक बहुत ही टेस्टी सब्जी है ये। और कभी भी बनाइए, खाइए और देखते रहिए मेरी रेसिपी। कैसी लगी मेरी रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करके बताइए। Thanks for watching Tanu kitchen.